PRAGATI PATH PATNA के यूट्यूब चैनल पर Sanjay Mishra फिर से आप लोगों के लिए मैथ्स का क्लास लेके आए हैं, ठीक है। फिर हम लोग जो बचा हुआ था स्क्वायर में कुछ पार्ट, उसको हम फिर आगे बढ़ाएँ, ठीक है। कल क्या हुआ था कि एक क्वेश्चन का जोड़ गलत हो गया था। जैसे क्वेश्चन था 117 का स्क्वायर, तो इस हिसाब से इसको चला जाए तो 117, तो 117 मैंने बताया था पहला पार्ट दूसरा पार्ट, सेवन का स्क्वायर 49 उनचास, एलेवन का स्क्वायर 121। अब क्या बताया था तुम लोग को, ये दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं, ग्यारह से सतहत्तर, फिर उसको दो से गुना करते हैं तो हो गया एक सौ चौवन। एक सौ चौवन का चार इस पार्ट में जोड़ दें और पंद्रह इसमें जोड़ दें, छः तीन एक नौ चार आठ। मैंने उसमें वन ट्वेंटी सिक्स लिख दिया था, लेकिन जबकि होना चाहिए तो वन वन सेवन का स्क्वायर होगा रियल में one three six eight nine, ठीक है। इसी का एक और तरीका बताए थे, मोर देन हंड्रेड, एक सौ सत्रह। अब बताओ ये इससे सत्रह अधिक है तो सत्रह का स्क्वायर हो गया कितना, टू एट नाइन। तो दो अंक लिखने के लिए बोला था, एट नाइन लिख दिया। जितना अधिक है वो हम लोग जोड़ देते हैं, तो सत्रह इसमें यदि हम जोड़ दें तो मेरे पास क्या हो जाएगा, सात सात चौदह, एक एक दो एक तीन एक, ये जो बचा हुआ था उसको जोड़ देते हैं तो क्या हो जाएगा one three six eight nine, ठीक है। अब चलें आगे। अब देखो एसएससी में क्वेश्चन आता है, बहुत बार आ चुका है, nine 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 eight three upon nine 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 into nine nine. अब यहाँ इस क्वेश्चन को फॉर्म करने के लिए हमको तीन अंकों वाली एक हज़ार क्लोज वाला क्वेश्चन होना चाहिए। अब इस क्वेश्चन को अभी ड्रॉप कर दो। अब इसको बनाने के लिए हमको एक काम करना पड़ेगा, क्लोज टू थाउजेंड। ठीक है, वैसे तो से बैंक के लिए 225 तक ही काम करेगा, लेकिन एसएससी में थोड़ा सा इस पर ध्यान देना पड़ेगा। तो मैंने बताया था 100 का क्लोज में तो 100 में दो जीरो होता है, इसलिए दो अंक हम लोग फिक्स करते थे, टू डिजिट को फिक्स करते थे। लेकिन इसमें तीन जीरो होता है तो तीन डिजिट को हम फिक्स करेंगे। जैसे एग्जाम्पल बताते हैं, जैसे मैंने लिया नाइन एट सेवन, ठीक है, तो नाइन एट सेवन एक हज़ार से कितना कम है, तेरह। अब तेरह का स्क्वायर क्या हो जाएगा, वन सिक्स नाइन, तीन अंक ऑलरेडी हो गया, इसको हम वन सिक्स नाइन लिख दिया। अब क्या करें, तेरह कम है, तेरह घटा दो इसमें से, चार सात नौ, अब इसका आंसर होगा नाइन सेवन फोर। जैसे कि एक और एग्जाम्पल ले लेंगे, जैसे दूसरा एग्जाम्पल ले लेते हैं नाइन नाइन थ्री। अब देखो ये कितना कम है, सेवन, तो सात का स्क्वायर हो गया क्या, उनचास, लेकिन तीन अंक नहीं बना तो एक जीरो लगा दो, ठीक है, जीरो फोर नाइन हो गया। अब इसमें से सात घटा दो तो छः आठ नौ, नौ आठ छः। एक बार और समझ लो, जैसे मैंने कहा सौ वाला कंसेप्ट से यदि एक हज़ार में चलेंगे तो तीन जीरो तो तीन अंक होना चाहिए, तो नौ सौ सतासी एक हज़ार से तेरह कम है तो तेरह का स्क्वायर एक सौ उनहत्तर, तीन अंक हो गया। अब क्या करें, जितना कम रहता है उसको सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, तो नौ सौ सतासी से तेरह घटाए थे सात चार आठ में गया सात नौ, तो टोटल होगा nine seven four one six nine. लेकिन नेक्स्ट आप देखते हैं, एक और एग्जाम्पल लेते हैं, नौ सौ तिरानवे, सात कम है तो सात का स्क्वायर उनचास, लेकिन तीन अंक नहीं बना, जीरो लगा दिए। अब सात कम है तो सात घटा दिए, तो आंसर क्या होगा, नौ सौ छियासी, nine eight six zero four nine. अब हम क्या करते हैं, पहले वाला क्वेश्चन को जो एस एस सी में पूछा था उसको बनाने से करते हैं। अब देखो क्वेश्चन था nine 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 eight three upon nine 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 into nine nine, मान लो ये क्वेश्चन है। अब इसको हम जब बनाएंगे तो इसका फॉर्म होगा, ये दोनों का मल्टीप्लाई किया जाता है और ये ऐड किया जाता है। इसका मतलब हो जाएगा नाइन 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 का whole square plus nine eight three upon हो जाएगा nine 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 into nine nine nine.
अब देखो ये तो ख़त्म, तो अभी के हिसाब से ला जाए तो नौ सौ निन्यानवे एक कम है, तो एक कम तो एक का स्क्वायर एक, लेकिन दो तीन अंक बना तो जीरो जीरो वन लिखा, एक कम है तो एक घटा दो, नौ नौ आठ। अब क्या करेंगे, इसमें नौ आठ तीन जोड़ दे तो तीन एक चार आठ नौ आठ नौ नौ, योर आंसर। ठीक है, दूसरा एक एग्जाम्पल और लेते हैं, वैसे ये बहुत बार क्वेश्चन आ चुका है। दूसरा एक एग्जाम्पल लेते हैं हम, मान लो nine nine one five six eight upon nine nine one into nine nine one. ठीक है, अब इसको बनाया जाए, इसको बनाएंगे फिर वही बात हो जाएगी। क्या होगा, नौ नौ सौ नौ सौ इक्यानवे, नाइन नाइन वन के square plus five six eight upon nine nine one into nine nine one, ये ख़त्म। अब आइए, नौ कम है इक्यासी, तीन अंक नहीं बना, एक जीरो लगा दो। अब देखो नौ कम है तो नौ घटाओगे तो कितना होगा, नौ सौ बिरासी। अब क्या करो, इसमें फाइव सिक्स एट जोड़ दो। ठीक है, अब ये हो गया आठ एक नौ, आठ सौ चौदह, पाँच एक छः, दो आठ नौ दो। ठीक है, तो ये हो गया पाँच एक नौ, आठ सौ चौदह एक, छः दो आठ और नौ। ठीक है, अब चलते हैं आगे। इसको एक आध एग्जाम्पल इसमें ये तो होगा। इस तरह क्वेश्चन एसएससी वाले थोड़ा ध्यान देंगे। अब आ जाइए, हज़ार का यूज़ करते हुए एक आध दो एग्जाम्पल और देख लो। मोर देन थाउजेंड की बात करें, जैसे मान लो यहाँ लिखा हुआ है एक हज़ार बारह, अब बारह अधिक है तो बारह का स्क्वायर सबको पता है एक सौ चौवालीस, तीन अंक ऑलरेडी हो गए, एक चार चार, बारह अधिक है बारह जोड़ दो, चार दो जीरो एक, दस सौ चौबीस। ठीक है, अब चलते हैं हम लोग एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं। जैसे मैंने लिखा पाँच सौ सात। अब देखो थोड़ा सा दिमाग लगाओ, जो पचास का कंसेप्ट है उस हिसाब से, लेकिन हज़ार वाला कंसेप्ट ले लो। सात अधिक है तो सात का स्क्वायर हो गया उनचास, लेकिन तीन अंक बनाना हज़ार कंसेप्ट है, जीरो फोर नाइन। अब अधिक है तो अधिक है तो जोड़ दो, तो कितना हो जाएगा, सात सात चौदह, पाँच सौ चौदह। लेकिन हज़ार का ये आधा है तो आधा कर दो, तो क्या हो जाएगा, पच्चीस दूना पचास सात, तो आंसर होगा two five seven zero four nine. ठीक है, ये बातें हो गई थाउजेंड के क्लोज, हाँ सौ के क्लोज हो गए। अब थोड़ा सा आ जाओ आगे, थोड़ा सा एक आध दो और पॉइंट हम लोग पढ़ लेते हैं तो स्क्वायर खत्म हो जाएगा। इसका यूज़ बहुत होगा कमर्शियल मैथ में, सबसे अधिक यूज है इसका कंपाउंड इंटरेस्ट में। अब चलते हैं नेक्स्ट आइए। अब देखो स्पेशली ये पाँच के लिए, जैसे मैंने लिखा सेवेंटी फाइव, जब किसी भी संख्या का इकाई स्थान पाँच हो, जब किसी संख्या का इकाई स्थान, इकाई स्थान का अंक पाँच हो तो केवल किसके लिए, फाइव के लिए, फाइव के लिए। अब देखो समझे, तो अब यहाँ पर क्या करेंगे, पाँच के स्क्वायर तो हम लोग सब जानते हैं, पाँच का स्क्वायर क्या होता है पच्चीस, तो पच्चीस का पच्चीस लिख देंगे। ठीक है, अब क्या करेंगे, इसके अलावा कोई भी अंक होगा उसको एक अतिरिक्त अंक से गुना करेंगे, तो सात के बाद अतिरिक्त अंक आठ हो जाएगा, तो इसको आठ से मल्टीप्लाई कर दो, तो आठ सत्ते छप्पन, तो आंसर होगा फाइव सिक्स टू फाइव। ठीक है, नाउ आगे की बात करता हूँ मैं, एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं हम लोग। ठीक है, जैसे मान लो एक एग्जाम्पल लो, जैसे देखो जैसे मैंने लिया 95, ठीक, इसमें भी पाँच है इकाई स्थान, तो इसका पाँच का स्क्वायर कर दो, कितना आ जाएगा? पच्चीस, यहाँ लिख दो पच्चीस, ठीक है। अब मैंने क्या बोला, एक अतिरिक्त संख्या से गुना कर, नौ के बाद वाला अंक क्या है? दस, इसको गुना करो नब्बे, तो आंसर इसका क्या होगा? नाइन ज़ीरो टू फाइव, ठीक है। एक और एग्जाम्पल ऊपर से ले लो, जैसे मैंने लिखा वन वन फाइव, मैंने बोला तो वन ट्वेंटी फाइव तक क्या करना है, तो पाँच अधिक पाँच है ये, पाँच का पहले स्क्वायर कर दो, कितना होगा? पच्चीस, तो पच्चीस लिख दो। ग्यारह के बाद वाला कौन होता है? बारह, बारह को ग्यारह से मल्टीप्लाई कर दो तो एक सौ बत्तीस, तो इसका आंसर क्या होगा? One three two two five, ठीक है। अब देखो एक छोटा सा एग्जाम्पल और लो, जैसे एक एग्जाम्पल लेते हैं हम छोटा सा, थर्टी फाइव, थर्टी फाइव, तो थर्टी फाइव का फाइव का स्क्वायर हो गया तुम्हारा, तो वो तक सबको याद है पच्चीस है, तो इसको मैंने क्या लिखा? ट्वेंटी फाइव। अब देखो एक अतिरिक्त इसके आगे वाला कौन है? चार, चार तिया बारह, इसका मतलब इसका आंसर क्या होगा? बारह सौ पच्चीस। नेक्स्ट हम लोग देखें आगे, अब इसको थोड़ा सा चेंज कर दें। अब आ जाओ रिपीटेशन ऑफ डिजिट्स में, थोड़ा सा एक आध बार एग्जाम में आ चुका है, लेकिन रेलवे में बहुत बार देखें तो उसमें देखोगे वन और नाइन के रिपीटेशन से अभी तक क्वेश्चन आया। जैसे सिंपल साइज ले लो ग्यारह का, सबको पता है ग्यारह का स्क्वायर, लेकिन एक चार अंक तक अभी तक आया है। तो क्या करें, जितना बार वन का रिपीटेशन हो उतने अंकों तक आरोही क्रम में चलें। दो बार है तो वन टू, फिर नीचे आ जाओ अवरोही क्रम वन टू वन। क्या बोले हम, जितना बार वन का रिपीटेशन हो उतने अंकों तक असेंडिंग ऑर्डर एक दो एक, असेंडिंग ऑर्डर, फिर डिसेंडिंग ऑर्डर में जाओ तो एक दो एक हो जाएगा। ये कितना बार है, एक दो तीन चार, तो एक दो तीन चार। आप डिसेंडिंग ऑर्डर में जाओगे तब इसके घटते हुए क्रम में क्या लिखोगे, तीन दो एक। ठीक है, पहला काम बढ़ते क्रम पुनः घटते क्रम। इसमें सबसे पहले आरोही क्रम, बाद में अवरोही क्रम।
क्रम में लिखें। ठीक, एक एग्जाम्पल और ले लेते हैं हम। एक दो तीन चार पाँच छः, लेकिन इतना बड़ा तो आएगा नहीं, लेकिन फिर चार अंक तक ज़रूर छः तक लिखो। तो एक दो तीन चार पाँच छः, फिर घटते क्रम जाओ, पाँच चार तीन दो एक, आंसर। क्लियर, यही बातें होंगी। अब चलते हैं इसको बेस मान के हम कुछ और क्वेश्चन को सॉल्व करें, लेकिन फॉर्मली वन से क्वेश्चन आता है, इसको ध्यान देना होगा। अब जैसे मान लो, यदि मन है बनाने का, जैसे मान लो यहाँ आ गया बाईस का स्क्वायर, तो मुझे पूछा, जबकि आपको आता है बाईस का दो अंक वाले तो सब वैसे ही बना लोगे, लेकिन फिर भी इसको यूज़ करते हैं तो, तो इसको लिखेंगे दो का स्क्वायर गुने ग्यारह का स्क्वायर, तो ग्यारह का स्क्वायर तो हम अभी तुरंत बताएं वन टू वन होगा, ये चार, अब गुना का चिन्ह लगा हुआ तो चार आठ चार, ठीक है। अब जैसे मान लो एक चार अंक ले लो, एक दो तीन चार, इसका स्क्वायर करना तो दो का स्क्वायर गुने एक दो तीन चार। अब देखो दो का स्क्वायर चार गुने एक दो तीन चार तीन दो एक, अब मल्टीप्लाई कर दो, चार आठ चार तिया बारह एक सोलह एक सत्रह एक, चार तिया बारह एक तेरह, बारह चार अड़तालीस एक उनचास। तो इसका आंसर क्या होगा, four nine three seven two eight four. ठीक है, जनरली वैसे दो से तीन अंक तक का ही क्वेश्चन आता है, इस सबको ध्यान दोगे। अब मेनली चले आओ, हम लोग आते हैं इस पर, मैंने बोला नौ पूछा जाता है, लेकिन तुम लोग एक तीन छः नौ को ध्यान रखना है। ठीक है, एक बार कभी छः आ चुका है किसी भी एग्जाम में, अभी यहाँ नहीं। ठीक है, नौ चलते हैं हम लोग आगे की। अब देखो जैसे मैंने थ्री तैंतीस के स्क्वायर की बात करूँ तो वैसे जनरल तो जानता ही है कैसे बनता है, तरीका बता चुके हैं, लेकिन इस हिसाब से लोगे तो तीन का स्क्वायर और गुने ग्यारह का स्क्वायर हो जाएगा, तो नौ गुने एक दो एक नौ बानवे एक सौ आठ ये आएगा। अब यहाँ से हम लोग इसको डिफाइन करें आगे। अब देखो जैसे एक दो तीन, तीन बार है तो जितना बार रहे उससे एक कम एक लिखें, कितना बार है तीन बार, तो दो बार लिखो एक, ठीक, एक जीरो लगा दो, और जितना बार एक लिखो उतना ही बार आठ लिखो और अंत में नौ लगा दो उससे। अब इसको हम एक फॉर्म कर देते हैं, जितना बार थ्री का रिपीटेशन हो उससे एक कम एक लिखो, ठीक है। एक जीरो, हाँ, एक जीरो लगा दें और जितना बार एक लिखें उतनी ही बार आठ लिखें और अंत में नौ लगा दें, ठीक। अब एक एग्जाम्पल और देख ली, एक दो तीन चार, कितना बार? चार बार है तो तीन बार एक लिखोगे, एक दो तीन, एक जीरो लगाओगे, जितना बार एक उतना बार आठ लिखोगे, अंत में क्या लगा दोगे? नौ लगा दोगे, ठीक है। नेक्स्ट आओ, अब चले आओ सिक्स के लिए, ठीक है। अब आ जाइए सिक्स की बात करो तो सिक्स की बात करोगे तो जैसे सिक्स सिक्स वैसे तो बनाओगे तो, तो पता ही है, दो पार्ट वाले में छः का स्क्वायर छत्तीस, छः का स्क्वायर छत्तीस। अब क्या बोले थे, गुना करके डबल कर दो, छत्तीस गुना बहत्तर, दो जोड़ो सात जोड़ो, छः पाँच सात छः तेरह, तीन एक चार। तो रियल में इसका वैल्यू क्या हुआ, फोर थ्री फाइव सिक्स। तो इसका स्क्वायर हो जाएगा फोर थ्री फाइव सिक्स। अब इसी बेस को मान के जाते हैं, तो जितना बार यहाँ तीन बार लिखा है तो उसी तरह छः का रिपीटेशन हो, उससे एक कम चार लिखो और उसके बाद जीरो नहीं लगाओ, तीन लगाओ, ठीक है। और जितना बार चार लिखो उतना ही बार पाँच, और अंत में क्या लगा दो, छः लगा दो, ठीक है। अब जैसे एग्जाम्पल देखो, एक दो तीन चार, चार बार है, एक बार कम लिखना है क्या, चार लिखना है, ठीक है। तो चार एक दो तीन, तीन बार लिखा। अब क्या करोगे, एक तीन लगाओगे, और जितना बार चार लिखोगे उतना बार क्या लिखोगे, पाँच, अंत में क्या लगाओगे, छः। इसको ध्यान देना, ठीक है। ये सब पर थोड़ा प्रैक्टिस करना पड़ेगा, प्रैक्टिस कर लोगे हो जाएगा, ठीक है। अब चलो आगे, यदि पढ़ाई अच्छा लगता हो तो इसे Like,share और subscribe अवश्य करो, तब हम आगे और वीडियो डालते रहेंगे तुम लोगों के लिए, ठीक है। अब देखो एक बचा है, कौन बोले नाइन का, तो नाइन नाइन का स्क्वायर, तो ये तो बताए थे। सौ से कितना कम है, एक कम है, तो एक का स्क्वायर एक, लेकिन जीरो वन लगा दो। तो मैंने बोला था कि जितने क्लोज रहेगा तो जीरो का दो अंक है तो दो अंक कन्फर्म होना चाहिए, जीरो वन। अब जितना कम है तो कटा दो, तो नाइन एट जीरो वन। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत आसान है। अब जैसे मान लो एग्जाम्पल नाइन नाइन नाइन, अब इसको हटा दो, नाइन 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 का स्क्वायर की बात करो तो एक कम है, एक का स्क्वायर एक होगा, लेकिन तीन अंक है तो जीरो जीरो वन लगा दो। अब एक कम है तो एक कम लिख दो, कितना होगा नाइन नाइन एट, ठीक है। अब एक एग्जाम्पल और ले लो, एक दो तीन चार, चार बार, तो एक कम है तो एक का स्क्वायर, लेकिन चार अंक होना चाहिए, एक दो तीन चार, एक कम है तो एक घटा दो, nine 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 eight. Answer क्या हुआ nine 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 eight triple zero, ठीक है। तो स्क्वायर में इतना तक हम लोग को ध्यान देना होगा, स्क्वायर ही अच्छा होगा तब हम लोग स्क्वायर रूट बढ़ा सकते हैं। दूसरी बात, इसका सबसे अधिक है दो वर्षों वाले जितने भी क्वेश्चन होंगे, ये आपका कमर्शियल मैथ के कंपाउंड इंटरेस्ट में सब क्वेश्चन इससे बन जाएंगे और ये हमें बहुत हेल्प करेगा, ठीक है। अगला वीडियो हम लोग जाएंगे तो मैं क्यूब पढ़ेंगे, ठीक है। जब दोनों पढ़ लेंगे तब क्यूब रूट और स्क्वायर रूट पढ़ेंगे, ठीक है। यस।